क्लास 9, चप्टर 10, हिरोन्स फार्मॉला की एक्साइस 10.1 का फिर्स्ट कुर्शन आजम करने जा रहे हैं इसमें कहा गया है कि एक स्कूल के पास एक ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड लगा गया है जिसमें लिखा है स्कूल अहेड इसका मेलब स्कूल आगे है आपको वहां संबल कर चलाना है और यह डाइग्राम कुर्शन में गीवन नहीं है मैंने समझाने के लिए बनाया इसमें कहा गया है कि इसकी साइड अगर A है और यह एक्विलेटरल ट्रैंगल के फॉर्म में है तो इसका एरिया नकालना है आगे इसी कुर्शन में कहा गया है कि इसका पैरिमेटर 180 सेंटिमेटर है तो फिर इसका एरिया नकालना है तो इसका फर्स पार्ट देखते है इसमें कहा गया है कि इज साइड अ है S मीन्स सेमी पैरिमेटर सेमी पैरिमेटर होता है sum of the sides divided by 2, यहां पर sides हमारी equal है, A, A, equilateral triangle है, हम area find out करें इसका, इस formula में put करें, देखिए ध्यान से, S, S minus A, S minus B, S minus C, तो S हमारा क्या है, 3A upon 2, अबर S minus A, means 3A upon 2 minus A, सब जगह A है, तो हम यही repeat कर लेंगे, 3A upon 2 as it is है, in fraction को हम भी solve किया, A by 2, A by 2, A by 2, अब देखिए, strand 3, and A to the power 4, चार बार है, और यह 2 to 2, चार बार 16, तो इसमें से A square भारा जाएगा, और only root 3 रहेगा, और 16 का भी 4, यह आगिया first part का answer, root 3, A square by 4, जो कि आप जानते है, equilateral triangle का area होता ही है, तो यह एक तरह से हमने derive कर दिया formula, कभी-कभी यह question, ऐसा भी पूछा जा सकता है, derive the formula of equilateral triangle, taking the side A, मैं लोग, equilateral triangle की side अगर A है, तो इसका formula प्रूव करिए, तो यह solution होगा उसका, अब आगे कहा गया है कि इसका perimeter 180 cm है, इसी triangle का perimeter is given 180 cm, तो हमें area नकालना है, perimeter 180 है, तो means, each side क्या होगी, 180 by 3, सभी side equal है, तो A is equal to 60 cm, perimeter 180, each side is 60 cm, अब direct हम यहाँ, formula में A की value put कर गे area नकाल सकते हैं, तो next part answer आगया, 900 root 3 cm square, area of this equilateral triangle, कुछ books में students, यहाँ पर root 3 जगर 3 दिया हुआ है, तो वो मिस्टरंटिंगे, तो this is correct answer, 900 root 3 cm square,